दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल ab tech में। आप लोग जानते होंगे कि TGT PGT WAITING LIST मामले को लेकर के आज से प्रयागराज में शिक्षा निदेशालय में क्रमिक अनशन शुरू हो चुका है। कल मैंने इसके बारे में अपडेट दिया था, तो वहाँ की क्या अपडेट है। इसके अलावा शिक्षा निदेशालय लखनऊ से एक बड़ी अपडेट है आप लोगों के लिए वेटिंग मामले को लेकर के। इसके अलावा कल मैंने आपको ये भी बताया था टीजीटी पीजीटी परीक्षा को लेकर के, सीट वृद्धि को लेकर के प्रतियोगी छात्र प्रतिनिधिमंडल का एक जो शिष्टमंडल है वो मिलने जाएगा, वहाँ से क्या अपडेट है तो उस पर हम बाद में बात करेंगे, उसकी अभी अपडेट नहीं मिल पाई है। फिलहाल वेटिंग को लेकर के इस पर बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आप तस्वीरें देख सकते हैं, युवा मंच के अध्यक्ष अनिल सिंह की अगुवाई में ये धरना प्रदर्शन शिक्षा निदेशालय प्रयागराज में चल रहा है। टीजीटी पीजीटी 2016 व 2021 के प्रतीक्षा सूची अभ्यर्थियों के चयनितों को नियुक्ति देने की यहाँ पर मांग चल रही है। आप लोग जानते होंगे कि कई सारी याचिकाएँ यहाँ पर लगी, सिंगल बेंच का आदेश हुआ, डबल बेंच का आदेश हुआ, उसका भी अनुपालन नहीं किया गया। इसके बाद कंटेम्प्ट एप्लीकेशन डाला गया, उसमें भी एक महीने का वक्त दिया गया, उसका भी अनुपालन नहीं किया गया। छात्र परेशान हो चुके हैं और आज से क्रमिक अनशन शुरू कर दिया। तस्वीरें यहाँ पर आपके सामने हैं। जो जानकारी मिल के आ रही है, निकल के आ रही है, उसके अनुसार अभी तक कोई भी अधिकारी या कोई भी ऐसा व्यक्ति मिलने नहीं आया इस मुद्दे पर वार्ता वार्ता करने के लिए। ठीक है, यही अपडेट। छात्र लगातार डटे हुए हैं मैदान पे और आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचिए, ज़्यादा से ज़्यादा आंदोलन को सफल बनाने में अपनी सहभागिता दीजिए। ठीक है, बाकी आप लोगों को जो भी अपडेट मिलेगी चैनल के माध्यम से हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। साथ में एक काम आप लोग और कर सकते हैं कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक बात पहुँचे और छात्र यहाँ पर पहुँचे। इतना तो कर ही सकते हैं। कोई न्यू अपडेट आएगा तो चैनल के माध्यम से हम आपको अपडेट कर देंगे। अब बात कर लेते हैं हम लोग लखनऊ से क्या अपडेट निकल के आ रही है। तो आप लोग जानते होंगे वेटिंग वाले मामले को लेकर के धर्मेंद्र पांडे और उनकी पूरी जो टीम है, जैसे कि ललित तिवारी और ये अन, इनके अन्य साथी हैं जो लगातार वेटिंग को लेकर के प्रयासरत हैं। लगातार इलाहाबाद से लेकर के लखनऊ तक अलग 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 अधिकारियों से मुलाकात करते रहते हैं और वेटिंग लिस्ट की फटाफट ज्वाइनिंग करने का प्रयास कराते रहते हैं। इसी कड़ी में आज यहाँ पर छात्र जो है मिले हैं। तस्वीरें यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। शिक्षा निदेशक माध्यमिक उत्तर प्रदेश डॉक्टर महेंद्र देव जी से मुलाकात आज उन छात्रों की हुई है। इनके अन्य कई साथी भी थे। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात बताते हैं कि यहाँ पर क्या मुद्दा था, वो देखिए। तो यहाँ पर आप लोग ज्ञापन देख सकते हैं, जिसमें बताया गया है कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड द्वारा जारी टीजीटी पीजीटी दो हज़ार सोलह दो हज़ार इक्कीस के अवशेष पैनल यानी प्रतीक्षा सूची में चयनित अभ्यर्थियों के पदस्थापन के संबंध में यहाँ पर सारी बातें अवगत करवाई गई कि हम लोगों की नियुक्ति के संबंध में शासन द्वारा नियमावली में संशोधन के साथ ही आपको उपर्युक्त पदस्थापन पूर्ण कराने के लिए अधिकृत किया गया है। साथ ही माननीय न्यायालय द्वारा भी भर्ती प्रक्रिया पूर्ण कराने के लिए हरी झंडी प्रदान कर दी गई है। अतः श्रीमान जी से निवेदन है कि अतिशीघ्र हम लोगों की प्रक्रिया शुरू कराने की महती कृपा करें। ये ज्ञापन दिया गया, इस पर वार्ता हुई है, तो वार्ता का क्या सार है वो आप प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से देखिए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ललित तिवारी जी की तरफ से ये जो पोस्ट है डाला गया, इसमें उन्होंने सारी अपडेट बताया गया है। इन्होंने बताया कि आज पांडे जी तथा भानु जी तथा अन्य दो तीन साथी लखनऊ में महेंद्र देव जी से मिले। उन्होंने अवगत कराया है कि आपके कार्य को पूर्णता देने हेतु तो एक जून को शासन निदेशालय और एनआईसी की मीटिंग संयुक्त रूप से रखी गई है। यानी एक जून को एक संयुक्त रूप से मीटिंग होनी जिसमें शासन स्तर के अधिकारी होंगे, निदेशालय के अधिकारी होंगे और एनआईसी के भी अधिकारी होंगे। एक जून को मीटिंग है, ठीक है। आगे बताया गया कि इस मीटिंग में काउंसलिंग डेट वगैरह निर्धारित की जाएगी, ठीक है। काउंसलिंग की डेट निर्धारित की जाएगी और अगर एनआईसी ने चाहा तो तीन दिन 2016 के लिए दिए जाएंगे काउंसलिंग के लिए और तीन दिन 2021 की काउंसलिंग के लिए दिए जाएंगे। मतलब सीधी सी बात है, हफ्ते दस दिन में 2016 और 2021 दोनों का मामला यहाँ पर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर गुजारिश भी की गई की गई कि सभी छात्र जो हैं, जो भी वेटिंग वाले हैं, वो कम से कम दो पत्र ज़रूर लिखें, दो पोस्ट कार्ड ज़रूर लिखें, जिसमें आप लोग क्या लिखें उसके बारे में यहाँ पर जानकारी दी गई है और किसको पत्र लिखना है उसके बारे में बताना। तो यहाँ पर बताया गया है एक पत्र निदेशक जी को लिखना है जिसमें शासन का आदेश, नियमावली तथा डबल बेंच का आदेश का जिक्र करते हुए एक भावनात्मक निवेदन पत्र लिखें। दूसरा पत्र जो है प्रमुख सचिव जी को सचिवालय के पते पर लिखना है, उसमें भावनात्मक के साथ साथ थोड़ा सा शिकायत अवश्य करना है कि आपके आदेश का, शासन के आदेश का, कोर्ट के आदेश का अनुपालन नहीं किया जा रहा, अभी तक कोई भी कार्य प्रारंभ नहीं हुआ है। इस पत्रों के माध्यम से दबाव बनाने का, अपनी बात पहुंचाने का प्रयास करें, ठीक है, ताकि जल्द से जल्द यहाँ पर काम हो जाए, जल्दी से जल्दी वेटिंग की ज्वाइनिंग हो पाए। तो आप लोग इतना तो कर ही सकते हैं, ठीक है। दो पत्र ज़रूर लिख सकते हैं। मांगे कोई क्वेरी होती है तो आप लोग TGT PGT WAITING LIST का जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप टेलीग्राम में सर्च करके भी जा सकते हैं या फिर आप जो है हमारे चैनल के थ्रू भी ज्वाइन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया। जो कुछ भी अपडेट मिलेगा चैनल के माध्यम से आपको दे देंगे। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।